Hello dear students, welcome back on my YouTube channel. बच्चों आज हम पढ़ने वाले हैं यहाँ पे निजीकरण के बारे में। सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि निजीकरण है क्या, उसके बाद पढ़ेंगे निजीकरण के उद्देश्य क्या हैं, उसके बाद पढ़ेंगे हम निजीकरण से होने वाले लाभ और निजीकरण से होने वाली हानियाँ। तो अगर आप निजीकरण के बारे में जानना चाहते हो तो इस video को पूरा जरूर देखिए, आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल ये video होने वाला है। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे कि निजीकरण होता क्या है। देखिए निजीकरण दो शब्दों से मिलकर बना है, पहला है निजी और करण। निजी का मतलब आप जानते ही हो, निजी का मतलब होता है व्यक्तिगत और करण का मतलब होता है करना, यानी किसी भी चीज़ को क्या कर देना, व्यक्तिगत कर देना। ठीक है, यहाँ पे क्या है तो यहाँ पे हम पढ़ते हैं निजीकरण एक, एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें क्षेत्र या उद्योग को सार्वजनिक क्षेत्र से निजी क्षेत्र में क्या किया जाता है, हस्तांतरित किया जाता है। जो सार्वजनिक क्षेत्र है, सार्वजनिक क्षेत्र का मतलब ये है कि सरकार के द्वारा कुछ उद्योग चलाए जा रहे हैं, कुछ विभाग चलाए जा रहे हैं। इन विभागों, सरकारी विभागों को हम क्या करें, किसी निजी व्यक्ति या फिर निजी समूह के हाथों में क्या कर दें, सौंप दें कि अब आप इस उद्योग को क्या कीजिए, चलाइए। ठीक है, और इससे जो पैसा होगा उसका कुछ हिस्सा सरकार को जमा कर दीजिए और आप भी रखिए। ठीक है, तो इसी को बोलते हैं निजीकरण। निजीकरण का मतलब समझ में आ गया। ठीक है, एक उदाहरण लेके देखते हैं। जैसे मान के चलिए स्कूल है, ठीक है, एक स्कूल सरकारी स्कूल है, उस सरकारी स्कूल में पहले सरकारी कर्मचारी काम करते हैं और उस कर-, सरकारी कर्मचारी जो है इतना अच्छा रिजल्ट नहीं दे पा रहे हैं, ना ही वहाँ के बच्चे कुछ अच्छा रिजल्ट प्रोवाइड करा पा रहे हैं, वहाँ पे सुविधाएँ अच्छी नहीं है। ठीक है, लेकिन वहाँ पे फीस बहुत ही कम है। ठीक है, यानी कि फीस बिल्कुल फ्री है, लगभग फ्री है वो स्कूल, लेकिन वहाँ पे जो बच्चे पढ़ने जा रहे हैं उनमें उतना ना तो उनकी स्किल अच्छी है, ना ही वो कुछ सीख पा रहे हैं, ना ही वहाँ पर रहने का अच्छी व्यवस्था है, ना ही खाने पीने की। तो ये स्कू-, ऐसा क्षेत्र आपको दिखने को मिलेगा कहाँ पे, सार्वजनिक क्षेत्र में। ठीक है, लेकिन वहीं पे अगर इस स्कूल को क्या करे सरकार, क्या करे, किसी एक प्राइवेट संस्था को दे दे कि आप इस स्कूल को चलाइए। ठीक है, इसका जो भी रेवेन्यू होगा उसका कुछ हिस्सा सरकार को दे दीजिए और कुछ हिस्सा आप रख लीजिए। तो वो एक तरीके से क्या है, टेंडर वाइज, टेंडर जो होता है ना, ठेका ले लेते हैं, तो इस तरीके से जो चलाते हैं, तो इस तरीके से जो निजी संस्था इस स्कूल को चलाएगी, तो इसी प्रक्रिया को बोला जाता है निजीकरण। समझ में आ गया निजीकरण क्या होता है? तो निजीकरण का मतलब ये होता है कि सार्वजनिक क्षेत्र को निजी क्षेत्र में क्या कर देना, हस्तांतरित कर, करना ही क्या कहलाता है, निजीकरण कहलाता है। अब निजीकरण के क्या-क्या उद्देश्य हैं? देखिए निजीकरण के उद्देश्य तो आप जानते ही हो, निजीकरण की जरूरत क्यों पड़ी। पहली बात तो जब सरकारी उद्योग सही से काम नहीं कर रहे हैं तभी तो हमको निजीकरण की आवश्यकता पड़ी है। देखो निजीकरण इसीलिए जरूरत पड़ी क्योंकि आज की डेट में अगर, अगर आप देखोगे, चाहे आप बात करो सरकारी स्कूल की बात करो, सरकारी हॉस्पिटल की बात करो, रेलवे डिपार्टमेंट की बात करो, किसी भी क्षेत्र की बात करो, अधिकतर आप जब वहाँ पे जाओगे सरकारी क्षेत्रों में तो वहाँ के जो एम्प्लॉय जो होते हैं वो आपसे ढंग से बात नहीं करेंगे। पहली बात तो उनका व्यवहार सही नहीं होगा। क्यों नहीं होगा, उसका रीज़न भी है। उनका रीज़न ये है कि सरकारी है, उनको पता है कि हम कम काम करें या ज़्यादा करें, हमारी सैलरी तो उतनी है, हमारी सैलरी तो ये खा ही नहीं जाएंगे। ठीक है, तो इसीलिए वो क्या है, उदासीन तरीके से काम करते हैं। उनमें ये नहीं होता कि उनमें जिज्ञासा हो कि आज हमको बहुत ज़्यादा काम करना है। तो इसीलिए ये निजीकरण की आवश्यकता पड़ी, क्योंकि उससे क्या हो रहा है, उनकी जो उत्पादकता है, जो प्रोडक्टिविटी है, गुणवत्ता है, वो क्या हो रही है, धीरे धीरे समाप्त हो रही है। इसीलिए सरकार क्या करना चाह रही है, अब आगे चल के privatization करना चाह रही है कि निजीकरण करना चाह रही है। निजीकरण से क्या होगा कि अच्छी सर्विसेज मिलेंगी, ठीक है। तो ये रीज़न है। तो सबसे पहले क्या है यहाँ पे, पहला पॉइंट समझते हैं हम, सार्वजनिक उद्यमों की परिचालन दक्षता में सुधार करने के लिए। सार्वजनिक उद्यमों का मतलब ये होता है, जैसे स्कूल है, स्कूल में अभी आप जाओगे, कोई भी पेरेंट्स अपने बच्चे को सरकारी स्कूल में नहीं पढ़ाना चाहता, भले उसकी फीस कम है। क्यों नहीं पढ़ाना चाहता बताइए, उसका रीज़न क्या है? देखिए गरीब लोगों को छोड़ के, क्योंकि उनको तो मजबूरी में पढ़ाना ही पड़ेगा, लेकिन पैसे वाले का आपको एक भी बच्चा आपको सरकारी स्कूल में नहीं मिलेगा। उसका रीज़न क्या है? उसका रीज़न कम पैसे नहीं है, उसका रीज़न दूसरा है। उसका रीज़न ये है कि वहाँ पर पढ़ाई ही नहीं चलती, वहाँ के जो शिक्षक हैं वो समय पर नहीं आते, वहाँ जो सुविधाएँ हैं वो भी सही नहीं है, पीने का पानी उपलब्ध नहीं है, कहीं कुछ नहीं है। तो वो इसीलिए सुविधाएँ जब वहाँ पे नहीं है इतनी, तो उन सुविधाओं के अभाव के कारण कोई भी पेरेंट्स अपने बच्चे को वहाँ पे नहीं भेजता है, ठीक है, और ना ही वहाँ पे शिक्षा अच्छी मिलती है। और वहीं प्राइवेट स्कूल में आप जाओगे तो सभी सुविधाएँ होंगी, टाइम टाइम पे कॉपी चेक होंगी, ये सब कुछ प्रोसेस होंगी, एक सिस्टम से तरीके से सिस्टम चलेगा तो वहाँ पे वो ज़्यादा पैसे भी इन्वेस्ट करने के लिए तैयार है, ठीक है। तो पहला तो जब ये क्या है, जो सरकारी स्कूल है या फिर सरकारी विभाग है, जब ये प्राइवेट हो जाएंगे तो इसमें क्या होंगे, इसकी सुविधाएं बढ़ जाएंगी और लोग क्या करने लगेंगे, धीरे धीरे इसमें इन सुविधाओं को यूज़ करने लगेंगे। तो ये उद्यम क्या है, चलने लगेंगे, अभी ये चल नहीं रहे हैं, ठीक है। तो पहला पॉइंट समझ में आ गया होगा मुझे लग रहा है आप लोगों को। सेकंड पॉइंट देखिए, सेकंड पॉइंट है तेजी से औद्योगिकरण के लिए व्यापार तैयार करना। आपको पता है आज की डेट में क्या है, आज की डेट में औद्योगिकरण बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है, ठीक है। और ये जो उद्योग है सरकारी उद्योग, वो कम्पीट ही नहीं कर पा रहे पहली बात तो, क्योंकि इतनी सुविधाएं नहीं है। अब बीएसएनएल की हालत देख लीजिए आज की डेट में, बीएसएनएल की सिम कोई यूज़ नहीं करना चाह रहा, सभी जियो की सिम यूज़ करना चाह रहे हैं। कारण क्या है बताइए? कारण ये है कि बीएसएनएल इतनी अच्छी सुविधा ही नहीं दे पा रहा, इतनी अच्छी सर्विसेज सेवा ही नहीं दे पा रहा जितनी कि जियो दे रहा है, ठीक है। तो इस कारण जो सेवाओं का अभाव के कारण उसकी गुणवत्ता जो है वो क्या हो रही है, कम हो रही है, ठीक है। तो ये है तेज़ी से औद्योगिकरण के लिए व्यापार तैयार करना, ठीक है। तो व्यापार बढ़ेगा जब ये निजीकरण हो जाएगा। तीसरा है विदेशी पूंजी को आमंत्रित करने के लिए। विदेशी पूंजी को आमंत्रित करना ऐसे है कि सरकारी उद्यमों में कोई भी कंपनी अपना पैसा इन्वेस्ट नहीं करना चाहती, वहीं पे अगर इस प्राइवेट कंपनियों की बात करें तो सभी अपना शेयर वहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहते हैं, ठीक है। तो जब ये सभी कंपनी जो सरकारी कंपनी है वो क्या हो जाएंगी, निजी हो जाएंगी, तो इसमें क्या है, विदेशी लोग भी क्या करेंगे, अपने पैसे इन्वेस्ट करेंगे, और जब पैसे इन्वेस्ट करेंगे तो सरकार की उससे क्या होगी, आय होगी। समझ में आ गया ये, ठीक है। अगला पॉइंट है देखिए, सरकार को घाटे में चल रहे उद्यमों को मुक्त करने के लिए। सरकार के कई उद्योग ऐसे हैं, कई उद्यम ऐसे हैं जो कि क्या है, घाटे में चल रहे हैं। जैसे आप बिजली विभाग को ले लीजिए, हमेशा घाटे में चलता है। उसका रीज़न क्या है कि कोई समय पर बिल नहीं पे करता। अब बिल क्यों नहीं पे करते, उसके भी रीज़न है कि कहीं पे लाइट नहीं जा रही, कहीं पे आठ आठ दिन तक लाइट ही नहीं आ रही, कहीं पे खंभे टूटे पड़े हैं, कहीं पे कुछ सुविधा दिक्कत है, कहीं पे कनेक्शन ही नहीं हुए। तो ये असुविधाओं के कारण लोग क्या है, बिल ही पे नहीं कर रहे, ठीक है। तो इन सबसे निपटने के लिए क्या करते हैं, निजीकरण की आवश्यकता होती है। उसके बाद लास्ट है यहाँ पे उद्योगों में प्रतिस्पर्धी कुशलता विकसित करने के लिए। प्रतिस्पर्धी कुशलता का मतलब ये होता है, देखिए सरकारी स्कूल के रिजल्ट आपने देखे होंगे, कोई वहाँ पे कुछ नहीं है। एक सरकारी स्कूल का रिजल्ट 95% रहा है, दूसरे का 80% रहा है, तो उनको कोई फर्क नहीं पड़ रहा। 85 वाले को कोई फर्क नहीं पड़ रहा क्योंकि उसे पता है कि उसकी गवर्नमेंट जॉब है। तो उनमें क्या है, कंपटीशन नहीं रहता गुणवत्ता को लेकर कि हम अच्छी सुविधाएं देंगे, हम अच्छी सुविधाएं देंगे। लेकिन वहीं पे अगर आप प्राइवेट स्कूल की बात करोगे तो अगर एक स्कूल ने 85 स्कोर किया और दूसरे 95, तो जो 85 वाला है वो अगले साल क्या है 95 को क्रॉस करने की पूरी पूरी कोशिश करेगा। तो यहाँ पे आपको फ़ायदा क्लियर दिख रहा होगा निजीकरण का। निजीकरण से क्या होता है, प्रोडक्टिविटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। क्लियर यहाँ तक? ठीक है। तो ये थे उद्देश्य किसके, निजीकरण के। अब पढ़ते हैं हम निजीकरण के लाभ के बारे में। देखिए निजीकरण के लाभ क्या क्या हैं ये समझ लेते हैं। देखिए बढ़ती स्पर्धा, प्रतिस्पर्धा, आपको पता है आज के डेट में बहुत ज़्यादा कंपटीशन बढ़ रहा है, सही है। तो इन कंपटीशन बढ़ रहा है तो प्राइवेट जो सेक्टर हैं उनकी प्रतिस्पर्धा हमारे सरकारी सेक्टर नहीं कर पा रहे। यानी कि अगर हम देखें तो प्राइवेट हॉस्पिटल की अगर हम सुविधाओं को कंपटीशन करें, ठीक है, तुलना करें गवर्नमेंट हॉस्पिटल की सुविधाओं से, तो कहीं भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल कहीं भी नहीं टिक पाएगा उनके पास, ठीक है। तो ये कारण है, ठीक है। लेकिन जब ये प्राइवेट हो जाएंगे ये सरकारी, तो यहाँ पे क्या हो जाएंगी, बहुत ज़्यादा अच्छी सुविधाएं मिलेंगी लोगों को, ठीक है। तो ये रीज़न है। तो क्या है, उद्योग में विदेशी फर्मों के प्रवेश से भारतीय कंपनियों के लिए बाजार की प्रतिस्पर्धा और बढ़ गई है। विशेष रूप से दूरसंचार, एयरलाइंस, बैंकिंग, बीमा आदि ये सभी उद्योग के सबसे पहले सार्वजनिक थे। पहले ये सार्वजनिक थे, धीरे धीरे क्या हो गई ये, ये किसमें, निजी क्षेत्र में कन्वर्ट कर दिए, इसी कारण। दूसरा यहाँ पे बेहतर दक्षता। बेहतर दक्षता का मतलब ये होता है जो कंपनियां जो हैं वो गुणवत्ता अच्छी दें, ठीक है। तो यह लाभ प्रोत्साहन के कारण निजी कंपनियां यह सुनिश्चित करेंगी कि वे अपनी लागत कम करने और मुनाफे से सुधार करने के लिए अपनी परिचालन क्षमता में सुधार करें। देखिए निजी कंपनियों में यही तो अच्छी खासियत होती है कि वो लोग क्या करते हैं, हमेशा अपनी दक्षता को बढ़ाते रहते हैं, अपनी क्वालिटी को इम्प्रूव करते रहते हैं। हमेशा उनकी जो क्वालिटी होगी वो दिन प्रतिदिन क्या होगी, अच्छी होती चली जाएगी। वहीं पे सरकारी स्कूलों की जो गुणवत्ता होगी वो धीरे धीरे क्या होती चली जाएगी, कम होती चली जाएगी।
अब उसके बाद बात करते हैं हम यहाँ पे बहुराष्ट्रीय कंपनियों की संख्या में लगातार वृद्धि, ठीक है। आज की डेट में बहुराष्ट्रीय कंपनियों की जो कंपनी है उनमें क्या होती है, वृद्धि होती रहती है। और लास्ट बात करते हैं जीडीपी का विकास। जब निजीकरण कंपनियां होंगी तो आपको पता है निजीकरण जो कंपनियां होती हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट अर्न करती हैं, और जब प्रॉफिट ज़्यादा से ज़्यादा कमाएंगी तो उसका लाभ सरकार को भी मिलेगा, ठीक है। और सरकार की जो जीडीपी है वो क्या करेगी, इम्प्रूव हो जाएगी, बढ़ जाएगी, ठीक है। और जीडीपी बढ़ती है तो देश तरक्की करता है, क्लियर। अगर आप जीडीपी जीडीपी पे अगर video चाहते हो तो प्लीज़ आप कमेंट कर सकते हो, तो मैं उसके लिए अगर ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट जीडीपी के लिए आते हैं तो मैं जीडीपी video बनाने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पे निजीकरण से हानियाँ। निजीकरण से क्या क्या हानियाँ होती है, तो सामाजिक हित के स्थान पर स्वहित आपको बढ़ेगा। सिंपल सी बात है कि जी निजीकरण में क्या है, लोग अपना लाभ देखते हैं, ठीक है। तो जब निजी लाभ देखेंगे तो कई चीज़ों ऐसी भी होंगी जब वो समाज के हित को अनदेखा कर देंगे, ठीक है, और अपने पैसे कमाने के चक्कर में लोगों को कुछ नुकसान भी कर सकते हैं। तो ये हानियाँ भी हैं निजीकरण की। दूसरा, सार्वजनिक क्षेत्र की कमी होगी। दूसरी बात ये है कि सार्वजनिक क्षेत्र क्या होंगे, धीरे धीरे ख़त्म हो जाएंगे। तो जो गरीब क्षेत्र, गरीब लोग हैं और जो निजीकरण निजी क्षेत्र होते हैं वो क्या है, थोड़े महंगे होते हैं, तो गरीबों को थोड़ी सी इससे समस्या उत्पन्न हो सकती है। तीसरा, वस्तुओं और सेवाओं के मूल्य बढ़ जाएगा। देखिए निजीकरण में बस यही नुकसान है सबसे ज़्यादा कि वस्तुएं और सेवाओं का जो है मूल्य है वो बढ़ जाता है। सरकारी में लगभग बहुत कम रहता है, ठीक है, और निजी कंपनियां होती हैं जो प्राइवेट होती हैं उनकी जो कीमत होती है सेवाओं की वो बहुत ज़्यादा होती है, वो लोग पैसा बहुत ज़्यादा, ठीक है, वसूलते हैं। आपको पता है सबसे ज़्यादा पैसा लेते हैं वो ढाई सौ तीन सौ, ठीक है, यानी किसी भी चीज़ का बहुत ज़्यादा रेट होगा और जबकि इनका बहुत कम होगा, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पे गरीब वर्ग को और अधिक संघर्ष करना पड़ेगा। इसमें privatization से देखिए अमीर लोगों को फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि अमीर लोगों को क्या है, कंफर्ट पसंद है। वो लोग सिर्फ सुविधाएं देखते हैं कि उनको सुविधाएं अच्छी मिलनी चाहिए, पैसे की कोई कमी नहीं है उनके पास, ठीक है। लेकिन जो गरीब लोग हैं बेचारे वो क्या करेंगे वहाँ पे, उनको इस समस्या से बहुत ज़्यादा, इससे बहुत ज़्यादा दिक्कत होने वाली है, क्योंकि वो पैसे एक बार को उन पे पैसे उनके पास कम होते हैं, वो सुविधाएं कम झेल लेंगे, ठीक है, लेकिन उनको सुविधाएं मिलेंगी नहीं। तो ये है यहाँ पे गरीब के लिए बहुत ज़्यादा जो निजीकरण की जो प्रक्रिया है वो पूरी तरीके से कैसी है, हानिकारक है। तो अगर आपको ये video पसंद आए तो video लाइक कर दिए और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं एक नए video के साथ। Thank you, धन्यवाद।